तो दोस्तों स्वागत है सभी का Exams with MS YouTube channel पर और आज की इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा 10 हिंदी का भैया वीडियो करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न। हिंदी के साहित्य के इतिहास से 10 नंबर के प्रश्न आ जाते हैं तो उसमें कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं और कुछ बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं। तो जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं उनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको हम इस वीडियो में कर लेंगे, बहुत आराम से कर लेंगे, फटाफट कर लेंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। तो भाई साहब अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर आपका मन करता हो, अगर आपको लगता हो कि वीडियो से कुछ मेरी हेल्प हुई है तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो चलो पहला प्रश्न उठाते हैं। पहला प्रश्न कहता है, क्या कहता है पहला प्रश्न? सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक का नाम लिखिए। सरस्वती पत्रिका पर बहुत प्रश्न आते हैं। या महावीर प्रसाद द्विवेदी किस प्रसिद्ध हिंदी पत्रिका का संपादन किया करते थे या करते थे? तो आप ये जानकर हैरान बिल्कुल मत होना कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन जब, जब आरंभ हुआ था वो 1900 ईस्वी में आरंभ हुआ था। उस समय सरस्वती का संपादक मंडल था जिसमें 5 सदस्य थे। इसके एक सदस्य श्याम सुंदर दास थे। इस संपादक मंडल ने एक वर्ष तक सरस्वती का संपादन किया। इसके बाद 2 वर्ष तक सरस्वती का संपादन श्याम सुंदर दास ने किया। उसके बाद तत्पश्चात 1903 से 1920 ईस्वी तक सरस्वती पत्रिका, सरस्वती पत्रिका का संपादन महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किया। तो ये पूरा सीन है, ये पूरा, ये पूरा इतिहास है सरस्वती पत्रिका के संपादन का। तो अगर बहुविकल्पी प्रश्न में पूछा जाए भैया तो बता देना कि महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे। अगर ऑप्शन में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ना हो तो ऑप्शन श्याम सुंदर दास आप लगा सकते हैं, ठीक है। इतना क्लियर हो गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। शुक्ल युग की दो प्रमुख और प्रसिद्ध पत्रिकाओं के नाम लिखिए। तो शुक्ल युग की दो प्रमुख पत्रिकाएं हैं, एक तो हो गई आपकी हंस और दूसरी हो गई संदेश, साहित्य संदेश, ठीक है। एक है हंस और दूसरी है साहित्य संदेश। ये दो पत्रिकाएं हमारी मेन है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, शुक्लोत्तर युगीन दो प्रमुख पत्रिकाओं के नाम लिखिए। तो ये हैं कादम्बनी और सारिका। शुक्लोत्तर युगीन दो प्रमुख पत्रिकाएं हैं, कौन सी हैं? कादम्बनी और सारिका। ये दो शुक्लोत्तर युगीन पत्रिकाएं हो गईं। धर्मयुग के संपादक का नाम बताइए। तो धर्मयुग भी एक पत्रिका हुआ करती थी, तो धर्मयुग का संपादन किया करते थे डॉक्टर धर्मवीर भारती। बहुविकल्पी प्रश्न में भी मिल जाए तो भी आप वहां पर धर्मवीर भारती को लगाएंगे। आवारा मसीहा किस विधा की रचना है? 2016 में प्रश्न आया, आवारा मसीहा किस विधा की रचना है? तो आवारा मसीहा एक जीवनी है, तो इसकी हिंदी विधा कौन सी हो जाएगी? यह एक जीवनी है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। तो आवारा मसीहा क्या है? एक जीवनी है।
अगला प्रश्न है हमारा किन्नर, अगला प्रश्न है हमारा किन्नर देश में रचना किस विधा पर आधारित है? एक रचना है जिसका नाम है किन्नर देश में, ये रचना का नाम है। तो किन्नर देश में जो रचना है ये यात्रा व्रत विधा पर आधारित है। जब कोई लेखक किस कहीं की यात्रा करता है और वहाँ पर जो अनुभव प्राप्त करता है उसके बारे में जब लिखता है तो उसको यात्रा व्रत कहते हैं। ठीक है, तो यात्रा व्रत है एक किन्नर देश में, ये एक रचना है। 2016 में प्रश्न आया था। किन्नर देश में कृति के लेखक का नाम लिखिए। तो जो लेखक थे वो थे राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन किन्नर देश में इनकी रचना है। 2016-17 में ये प्रश्न आया था। लद्दाख की यात्रा, लद्दाख की यात्रा किस विधा पर आधारित है? तो लद्दाख की यात्रा यात्रा व्रत विधा पर आधारित है। जैसा कि मैंने आपको बताया, जब कोई लेखक कहीं की यात्रा करता है और वहां पर प्राप्त किए गए अनुभवों को अपने तरीके से, अपने ढंग से रोचक बनाकर लिखता है तो उसे यात्रा व्रत कहते हैं। 2016 में ये प्रश्न आया था। क्या भूलूं क्या याद करूं, किस आ, मतलब हिंदी की कौन सी विधा है? तो ये है भैया हरिवंश राय बच्चन पर आधारित है और ये आत्मकथा है। हरिवंश हरिवंश राय बच्चन इसके लेखक है और इसकी विधा क्या है? ये एक आत्मकथा है। अगला प्रश्न है, देश पत्रिका के संपादक का नाम लिखिए। तो देश पत्रिका के संपादक कौन होंगे? देश पत्रिका के संपादक हर्षा दत्ता हैं। देश पत्रिका के संपादक कौन है? हर्षा दत्ता हैं। ये 2017 में प्रश्न उठाया गया था। प्रायश्चित के लेखक का नाम उल्लेख कीजिए। प्रायश्चित किसकी रचना है? तो भगवती चरण वर्मा की एक कहानी है प्रायश्चित। ये शायद छोटे class six six seventh eight में शायद मैंने पढ़ी थी। तो भगवती चरण वर्मा उसके लेखक हैं। किसी एक यात्रा व्रत लेखक का नाम लिखिए। एक लेखक ऐसे हैं जो कि यात्रा व्रत लिखने के लिए फेमस हैं, वो कौन है? तो वो हैं हमारे राहुल सांकृत्यायन। ये यात्रा व्रत लिखने के लिए जाने जाते हैं। ये घूमने के घूमने के थोड़े शौकीन थे और यात्रा व्रत लिखा करते थे। तो यात्रा व्रत लेखक है हमारे राहुल सांकृत्यायन। 2017 में प्रश्न आया। किसी एक निबंधकार का नाम लिखिए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ऐसे हैं जो कि फेमस हैं अपने निबंधों के लिए। शुक्लोत्तर युग की हिंदी पत्रिका के किसी एक संपादक का नाम लिखिए। शुक्लोत्तर युग में हिंदी पत्रिकाएं जो चलती थी उसमें किसी एक का आप एडिटर, किसी एक के संपादक का नाम आपको लिखना है। तो राजेंद्र अवस्थी का नाम आप लिख सकते हैं। 2017 में आया। चतुर चंचला रचना का नाम है चतुर चंचला। यहाँ पर देखिए ध्यान से, चतुर चंचला कृति के लेखक का नाम लिखिए। तो यह है बापू गोपाल राम गहमरी। बापू गोपाल राम गहमरी। नेक्स्ट प्रश्न हमारा, राज्यश्री कृति के लेखक का नाम लिखिए। तो ये है हमारे जयशंकर प्रसाद, मोस्ट फेमस। राज्यश्री कृति किसने लिखी है? जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी हुई है। चलिए अगले प्रश्न देख लेते हैं।
अगला प्रश्न हमारा, तुम चंदन हम पानी कृति के लेखक का नाम लिखिए। 2018 में प्रश्न आया था, तो संत रैदास ने ये लिखी है, तुम चंदन हम पानी रचना संत रैदास की है। कृति ये किसकी है? संत रैदास ने लिखी हुई है। प्रतिध्वनि कृति के लेखक का नाम लिखिए, तो ये हैं हमारे जयशंकर प्रसाद। प्रतिध्वनि के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? हिंदी की कौन सी विधा है? कलम का सिपाही हिंदी की कौन सी विधा है? तो ये क्या है? ये एक उपन्यास है। हिंदी की विधा तमाम होती है, कहानी होती है, उपन्यास होता है, यात्रा व्रत होता है, संस्मरण होता है, रेखा चित्र होता है, एकांकी होती है, नाटक होता है, निबंध होता है। तो अलग-अलग प्रकार से हिंदी की विधाएं होती हैं। तो जो कलम का सिपाही है वो क्या है? ये एक उपन्यास है। किसी एक गद्य गीत लेखक का नाम लिखिए। किसी एक गद्य गीत लेखक का नाम लिखिए। तो एक ऐसे लेखक जो गद्य गीत लिखा करते थे वो थे हमारे राय कृष्ण दास। तो ये भी प्रश्न 2018 में पूछा गया। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और शेयर करेंगे, जल्दी जल्दी वीडियोस आएंगे अब, डोंट वरी, तैयारी में हम योगदान देंगे जितना दे सकते हैं। तो guys thanks for watching and listening me. अच्छा लगा हो, थोड़ी सी मदद हुई हो तो लाइक करके उत्साहवर्धन कीजिएगा। Thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.